विडियो सेशन में आपका स्वागत है दोस्तों मैं आपके समख़ फिर से उपश्टितू हम एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। यानि कि जिसका date of birth अगर तीन तारीकों है, 12 तारीकों, 21 तारीकों, और 30 तारीकों उसका मतलब है कि उसका मुलांग 3 होता है, वो नमबर 3 से परभावित है, यानि कि नमबर 3 से वो influence है, या किसी का भाग्यांक थिरी हो सकता है, यानि कि total date of birth को add करने के बाद अब 3 आता है, त इन सब कोड नमबरों के से जो परभावित है, उसको हम बोलते हैं कि कोई व्यक्ति, नमबर 3 का उस पर परभाव है, नमबर 3 की इस पर इनरजी है, उसी का हम complete analysis इस वीडियो में करने जा रहा है, अब हम बात करते हैं कि 3 नमबर क्या है, 3 नमबर जूपिटर का नमबर है, औ तीन नमबर थी इन्फुलेंस लोग जो हो सकते हैं, मैंने पहले ही बताया कि वो कैसे associated हो सकते हैं, नमबर जी आपका मुलांग 3 है, यानि कि मुलांग का 3 का मतलब है, कि आपका डेट अबर 3 तारीको, 12 तारीको, एकいस तारीको, और 30 तारीको हुआ है तो आपका मुलांग 3 त्युक्ति आता है, तो नंबर आता है तीन है, उस्तर जे भाग्यांग का मतलब, त्यूम का मतलब क्या है? मालेजे किसी भी व्यक्ति का जन्व डीन डेट वह 15-6-1971 है, यानि कि अगर सब को हम अड़ करेंगे, तो ये टोटल होने के बाद आता है, 30 और 30 को 3 प्लस 0 करेंगे तो बनता है 3 यानि कि इसकी भाग्यांग 3 है यानि हम बोल सकते हैं कि जिसका मुलांक और जिसका भाग्यांग 3 है वो व्यक्ति नंबर 3 से परभावित है वो व्यक्ति जूपिटर से परभावित है और वो नंबर 3 है उसकी इनरजी उसके पास एवले आपके स्क्रीन पर इसमें किसी व्यक्ति के नाम के अलफावेट को आड़ करते हैं उसको नंबर जो से अगर वो तीन पर आता है तो हम बोल सकते हैं कि उस व्यक्ति का नाम नंबर तीन है जो कि नंबर थी से इंफ्लुएंस है यानि कि जिप्टर से इंफ्लुएंस है अब हम कह gamma 5 सकते हैं कि गये क्ति थीन नंबर से इंफिल्वेंश से और तीन नंबर के इनर्जी से परभावी थे यह mobile नंबर में एक पहुत इंप़र्टेंट पहलु है परजन्स सिर्टारियों में क्योंकि mobile ऐसा पाठ है हमारे लाइव का जो इर्दिगुर्द हमेशा घूमते रहता है और इसे हम काफी associated हैं और काफी इसे हम परभावित हैं तो mobile number में अगर तीन की reputation से total mobile number थी लिए हम बोल सकते हैं कि आप कहीं न कहीं तीन number की energy से परभावित हैं तीन number की energy से आप influence है अब यह रहा कि तीन number की energy कहां से आपको मिलती है कैसे आप तीन number की energy से associated हैं अब हम देखते हैं कि जो भी व्यक्ति तीन नमबर से प्रभावित है तीन नमबर की यूर्जा है तीन नमबर की जो इनर्जी है तीन नमबर का क्या है ताकत क्या है उसकी कमजोरी क्या है उसके बेसिक फिचर्स क्या है एक्ट्रिव्यूट्स क्या है उसको मेके करके एक्स्प्लेइन करते हैं कि अगर तीन नमबर वाला जूपिटर को बिलोग करता है और इसको वीज़डाम कर दन अबर यानि वीज़ड़ यानि विद्धिम मानी का नंबर है इसको हम ऐसे बोल सकते कि लेट्स जवा ये भी बोलता यह कि मुझे क्या है जो खुसियां है जो भी अच्छाए चीज है मुझे स्प्रेट करने में मज़ा आता है इस तरह की इनर्जी उसके पास है तो हम कह सकते हैं कि जूपिटर का उस पर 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 भाव है अब हम बात करते हैं नौलेज इस एजुकेशन से इसेटेड है नंबर ते यह नौलेज और इस एजुकेशन को भी इंडिकेट करता है यह गुरू का नंबर है यह कॉंसलर का नंबर है यह सजेशन देने वाले का नंबर है ज्यान बाटने वाले का नंबर है यानि कि गुरू की प्रतिभा है गुरू की जो किज़ें हैं उससे गर influence कोई ब्यक्ति है तो हम का सकते हैं वाइस वर्चा कि वह ब्यक्ति कहीं न कहीं तीन नंबर से suited है और तीन नंबर की इनर्जी से प्रभावित है यह क्या finance का नंबर है और यह क्या यह क्या बात करते हैं क्या है इसकी पॉजीटीव चीजें और नीकेटीव चीज जो इनर्जी को define करती है देखिए अब मैं आपको फिर से remind करा देना चाहता हूं कि numerology में जो भी number है कोई भी number अच्छा और कोई भी number बुरा नहीं होता है उसके aspects को उसके energy को आप कैसे channelize कर रहे हैं और कैसे use कर रहे हैं यहीं बहुत ही important है तो आई हम देखते हैं नंबर तीन की अच्छाईयां क्या है पोजिटीव एट्रिबूट्स क्या है तो यह क्या self expression का number है यानि कि कुछी चीज़ को express करना अपने बारें बताने अपने ग्यान को बताना किसी चीज़ को किसी के सामने present करना हो उसमें नंबर तीन बहुत ही सही नंबर माना जाता है इस नंबर नंबर है नौलेज का नंबर है यह क्या करता है discipline को like करता है एवडियेंट होता है spiritual होता है फेर डिलिंग होता है relationship के लिए अच्छा नंबर है optimistic होता है जो आदमें तीन नंबर ते प्रभाईत होता है good communicator होते हैं यह healer होते हैं counselor का भी काम करते है love to hang out and meet people लोगों से मिलना जुला इनको अच्छा लगता है लोगों को बीच रहना इनको अच्छा लगता है ज्यान बाटना अच्छा लगता है इस तरह के चीजों को अपने अंदर समावेस करें अपने अंदर इन चीजों को लाए तभी जाकर वो तीन की energy को balance कर पाएगा और तीन की energy को सही direction में चैनलाइज कर पाएगा अब हम बात करते हैं कि इसके negative impact क्या है जो तीन नंबर की energy है तो negative impact है attention seeker यह क्या attention seeker होता है हमे not a good listener दूसरों को बात जल्दी सुनते नहीं है इनको लगता है कि मैं ही चाहिए सही हूं और इनको अपना ज्यान देना ज्यादा अच्छा लगता है यह एक निगेटीव एसपेक्ट है इनको discipline पसंद है लेकिन discipline follow करने में कहीं नहीं कहीं दिकत होती है तो इस तरह की चीज़े नहीं होनी चाहिए ताकि अगर आपको इसा करेंगे तो आपके तीन नंबर की energy है वो balance नहीं रहेगा विक डायेशन सिस्टम होता है उसके बाद overconfident कभी कभी नजर आते हैं डेफाइंस होता है इनको authority से problem है रूल रेगुरेशन से problem है यह अपने रूल रेगुरेशन के साब से अपने नियम कानून के साब से चलना पसंद करते हैं यह एक निगेटीव एंपक्ट है यह निगे इस तरह करेंगे इस तरह की सख्याद्यों को अपने ऊंदर लाएं निगर क過 से करेंगे हैं इसके पैटेंटिव क्या है या पाइंप्ट बोलें नियाटीव इंपक्टू कैसे काम करता हैigent कर आप कि कैसे नंबर की निगलकी चीज़ार अपतार आ सते लिए हां इनको suitable है इनके लिए harmony पाइदा करता है compatibility लाता है वह चीज़ें क्या क्या हो सकती है अब हम बात करें colors का रंग का हमारे life में बहुत importance है और रंग की जो frequency है color की यह इंपक्ट करती है यह यह लो है गोल्डन कलर जो यह लेते जो भी color है यह क्या है यह नंबर तीरी यानि जूप्टर के लिए suitable है compatible है उसके लिए strong period क्या है strong period का मतलब यह है कि वह कैंसा ऐसा समय है वह कौन सा ऐसा मन्त है जिसमें तिन नंबर की energy एक सही direction में चैनल आई होती है उसके लिए suitable होती है इसके लिए strong period यानि की positive टाइम हम बोले सही मुहर्त की बात करें तो 19 फेवरडी से लेकर 20 मार्च तक का टाइम बहुत अच्छा है एक किस नॉमबर से लेकर 20 दिसमबर तक का जो टाइम है वह strong period अच्छा टाइम है अगर आपको जो मोहर्त होगा उतना suitable नहीं होगा नंमबर ठीडिक लिए मंथ क्या है मंसरे अक्टूबर नहीं है यह क्या है उतना suitable नहीं है नंबर ब्यक्ति हैं तीन नमबर से परभाईते मुलांग भाग्यांग नाम नमबर तीन है वो क्या है वो बहुत ही रिस्पोंसिवल दिखेंगे आपको और क्या है फैमली के बहुत टेक किया करते हैं तो यह है तीन नमबर की इनर्जी और रिलेसंशिप में कैसे अप्लीकेवल है आप जर्नुलिष्ट वर सकते हैं और इंफ्लूएंशर बन सकते हैं यह सब चीजें किया है तीन नमबर से परभावी ते और तीन नमबर की वेक्ति वाले जो हैं इसने तीन नमबर की नर्जी को सही इनर्जी को परभावी थे उनके लिए भी और पहताना चाहता हूं कोई प्रोफेशन कोई भी वेक्ति कर सकता है बस आपको सब कोई सही नर्जी को पहचानना है इसमें क्या होता है कि आपके पास जो पावर है अगर उसको अपको इटलाइज करते हैं सही डाइरेक्शन में तो आप बहुत अच्छा करेंगी आपको effort कम लगाने के जोड़ परेगी अब हम बात करते हैं लिजर इन होबी जिनको क्या अच्छा लगता है कि इसमें इनको सुकून मिलता है तो रीडिंग मैं आउडूरे स्पोर्ट आपको हो गया फिर पेंटिंग हो गया टीचिंग सोचल वरक इनको मजा आता है इस करने में इनको यह हभी के तरह इसको कर सकत लगी जेम्स तरह एमेथिस्ट क्या है लगी जेम्स है इसको आप किसी भी लॉजर से सही से कुन्लीग देखकर इमेथिस्ट का धारन कर सकते हैं उसके बाद हम बात करते हैं लगी नमबर का बहुत इंपोर्टन डॉल है हमारे लाइफ में हर जगा हम नंबर से गिरें एवर हम बेसिक्स में जाएंगे और विदा में जाएंगे तो क्या है यह जो जुपिटर है जो हमारे सरीर में तीन चीज़ों होता है का इनको परभावित करती है इनको लिबर से लिटर इसु हो सकता है इस तरह के चीज़ों से परभावित हो सकते हैं अब हम बात करते हैं फेमस परस्टनाल्टी इसका एक्जामपल देना बहुत जरूरी है मैं हर नंबर के वीडियो में एक्जामपल देता हूं कि वह कौन से परस्टनाल्टी है क्योंकि आप जानिए कि हर ब्यक्ति हर नंबर का व्यक्ति ऊच्छा है हर व्यक्ति नंबर का व्यक्ति बुड़ा है जैसे देख सकते हैं इस्हान नियोको क्या है तिन नमबर से परभावित हैं थे तुटिक ऐसे भी होंगे personality जो तरह नमबर तीन से हैं और वह अच्छे नहीं है उनकी success अच्छी नहीं है तो आप यह correlate कर सकते हैं कि हर नमबर अच्छा होता है और हर नमबर का अपना एक attribute से अपना गूंड है उसको सही तरह से यूज करना है सही तरह से चैनलाइज करना है तभी जाकर आप एक successful life जी सकते हैं अब हम बात करते हैं कुछ मंत्र के बारे में मंत्र जो होता है बहुत impact होता है हमारे life में मंत्र का उचारा नगर सही से हम करेंगे और उसका जाप करेंगे नियमित रूप से प्रती दिन तो उस इसना बार कर सकते हैं डेली किजिए इसका impact आपको स्वेम दिखेगा अब हम बात करते हैं कुछ सजेशन का जो important पहलू है हमारे वीडियो का हर वीडियो में मैं last में conclude करता हूं सजेश्ट करता हूं कि क्या होना चाहिए हमारे हिसाब से जभी मेरी study है जभी मेरा knowledge है उसको म प्रभावित ब्यक्ति हैं उनके लिए कुछ सजेशन से जिनको ध्यान से देखिए और इसको आप apply किजिए दोस्तों तो पहला जो है यह white procrastination यह तीन नमबर वाले ब्यक्ति हैं यह discipline को पसंद करते हैं लेकिन discipline follow नहीं करते हैं एक्षन को थोड़ा slow लेते हैं एक्षन लेकर फास्टिंग नहीं होती है इनकी तो यह से व्यक्तिको प्रकस्टिनेशन यानि कि टाल मटल करने से बचना चाहिए और थोरा सा attention seeker हमेशा होने की जोरत नहीं है अब हमेशा आपको लोग नहीं मिलेगा हमेशा आपको इसा महाल नहीं मिलेगा जो आपके साथ कोई ना कोई ह और आप उनके बीच घीरे रही है आपको यह सकते हैं कहीं इसका आपके साथ कुछ भी हो सकता है तो attention seeker ज्यादा बनने की जोतने रेगुलर करने की जोरते फॉलो दर रूटीन एंड़ मल्टी टास्किंग एक बार में एक से ज्यादा काम करना सही नहीं है क्योंकि आपको करना है तो मल्टी टास्किंग नहीं आप एक काम पर फोकस होकर जरूर उसको फोकस होकर काम केजिए ग्राउंडड रही है और गुड लिस्नर यानि कि थोड़ा साथ दुसरे को भी सुनिये दुसरे काल पक्षिल दिखिए हर व्यक्ति का अपनाना कुछ क्या होता है एक्ट आपको लाइभमे अचा रहना है तिन नंबर के नर्जी को बैलेंस करना है लीध हैं आपको टीचरघें गुरू कियान मिला आपको किसी हर तरह के छेतर में गुरू मिल सकते हैं तो उनका disrespect मत किजिए उनकी ओहलना मत किजिए यह आपको बनाएगा कि तीन नंबर की नेर्जी को बैलेंस कैसे करना है इन सजेस्टन्स को ध्यान दिजिए और इसे पर काम किज़ा और हाँ आपका नमबर तीन है या जो भी लोग ने रेंडियर हैं उनके नमबर तीन की नेरजी उनके पास है तिन नमबर ते परभावित है तो उनको इन एक्प्यूट से कंपेर किजिए और मुझे कमेंट बताई कितना सही है और क्या है तो दोस्तों यही रहा नमबर तीन का वीडिय क्या इसका बुराई है क्या चीज़े हैं क्या क्योंसे क्ष uniform कलर क्योंसा ल्किन नमबर हो सकत सब्सक्राइब कफा डिकेर करके इनको इसक्ता क्या करें किया यह बीडियो कि नक्रीन तक किसी ने वहार में कुछ नॉलिज़ परदान करता है इसको लाइक किजिये subscribe कीजिए और आपके भी कुछ तथ हैं कुछ point है इस एडिटेट तो जरूर शेयर कीजिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कि अगर आपको कोई भी चीज जाए जो numerology से related हो astrology से related हो ग्राफology से related हो या निकि आपको name का analysis करवाना है किसी बच्चे का नाम करन करना है या आपको mobile number आपका जो यूज करें कि आपके lucky है कि नहीं सही suitable है कि नहीं उसकी जनकारी लेना है या आपको handwriting and signature analysis करवाना है किसी बच्चे का या आपको handwriting development करना है या आपके life से related कोई भी समस्यां है चाहे किसी तरह के suggestions और counseling लेना है या मनी से related हो या आपकी कुंडली और आपके जो निम लोजी के साब से आपकी रफलोजी के साब से सारी चीज जो के analysis करवाना है अपने अपने sweat analysis करवाने अपने बारे में जानना है तो आप मेरे दिये हुए website पे जिसका नाम है www.edificationhub.com पे services है उसमें सारे details है आप इसके माधम से हमसे जूर सकते हैं और उसके बाद आप जो भी चीज़े हैं जो इस पर mention उस तरह से जनकाड़ी आप ले सकते हैं फिर आप मिलते हैं आप से नए वीडियो में नए के साथ अब तक खुस रहें मस्कुराते रहें और अपने गोल के प्रतिक पोजिटीव इनर्जी के साथ काम केजिए दोस्तों ताकि आप अपने गोल को सही समय पर एचीव कर पाएं थैंक्यू मैं आशा करता हूं कि आने वाला जो समय होगा आपके लिए बहुत ही अस्पी